सो गाइज नए साल के साथ में यहाँ पे आपको सभी कंपनीज की तरफ से काफ़ी अच्छे अच्छे स्मार्टफोन मार्केट में देखने को मिलेंगे और January के महीने में यहाँ पे सभी कंपनीज अपने काफ़ी कमाल के स्मार्टफोन आप सबके लिए लाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक नया स्मार्टफोन देख रहे हैं तो यहाँ पे अगले महीने आपके लिए काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे और ये काफ़ी कमाल के स्मार्टफोन हैं जिसमें आपको काफ़ी अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजीज भी देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे कंफर्म स्मार्टफोन हैं जो कि January के महीने में आएंगे। लॉन्च डेट के साथ में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी। तो स्वागत आप सबका हमारे चैनल पे, जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें। और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी टेक वीडियोज़ मिलती रहें। तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पे स्मार्टफोन लॉन्चेज के बारे में January के महीने में, तो यहाँ पे काफ़ी सारे तो ऐसे स्मार्टफोन हैं जो कि फ्लैगशिप डिवाइस हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे यहाँ पे आपको फीचर्स देखने को मिलेंगे। तो चलिए पहले बात करते हैं इसी महीने कौन से स्मार्टफोन आने वाले हैं। तो कल यानी कि 28 तारीख को यहाँ पे चाइना में लॉन्च होगी Xiaomi की तरफ से फ्लैगशिप सीरीज़। जी हाँ दोस्तों, xiaomi 12 series का यहाँ पे कंफर्म लॉन्च कल होने वाला है चाइनीज़ मार्केट में। इसमें xiaomi 12 आएगा, प्रो वेरिएंट आएगा और ऐसी उम्मीद है कि यहाँ पे 12X नाम का भी एक स्मार्टफोन देखने को मिलेगा और बाद में फ्यूचर में आपको 12 अल्ट्रा वगैरह स्मार्टफोन मिलेंगे। तो कल यहाँ पे 2 से 3 स्मार्टफोन लॉन्च होने वाले हैं Xiaomi की तरफ से और यहाँ पे ये फ्लैगशिप डिवाइस है तो Snapdragon 8 Gen 1 चिपसेट आएगा, फ्लैगशिप लेवल के कैमराज होंगे या फिर हम बात करें डिस्प्ले वगैरह की, हर चीज़ यहाँ पे काफ़ी कमाल की होने वाली है। तो इसके बारे में अगर आपको वीडियो चाहिए डिटेल में तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपको वीडियो मिल जाएगी। तो ये स्मार्टफोन कल ऑफिशियली लॉन्च हो जाएंगे Xiaomi की तरफ से। इसके बाद अगर अगले महीने के स्टार्टिंग में हम बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी oneplus 10 series. जी हाँ दोस्तों, oneplus 10 Pro जो स्मार्टफोन है उसका लॉन्च कंफर्म हो चुका है कि कब होगा और चाइनीज़ मार्केट में ये स्मार्टफोन 4 January को आने वाला है। और OnePlus की एक और अच्छी बात है कि यहाँ पे अपने मैक्सिमम स्मार्टफोन को ये जल्दी ही ग्लोबली भी लॉन्च कर देते हैं, तो हो सकता है कि January के महीने में ही आपको oneplus 10 series यहाँ पे ग्लोबल मार्केट में मिल जाए, लेकिन इसका 10 Pro smartphone 4 तारीख को ऑफिशियली लॉन्च हो जाएगा। अगर इसी दिन एक और ग्लोबल लॉन्च की हम बात करते हैं तो ये होगा Realme की तरफ से realme GT2 series का। ये भी इनकी तरफ से फ्लैगशिप स्मार्टफोन है जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है दोस्तों, जिसमें realme GT2 आएगा, 2 Pro आएगा और एक यहाँ पे फोटोग्राफी एडिशन भी आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे अप्रोक्स 3 स्मार्टफोन आ सकते हैं realme GT2 series में, जिसमें एक कम्प्लीटली नया डिज़ाइन है। काफ़ी सारे ऐसे फीचर्स हैं इन स्मार्टफोन्स में जो कि पहली बार है इंडस्ट्री में, चाहे कैमरा की बात करें चाहे डिस्प्ले की, काफ़ी कमाल के स्मार्टफोन आपको ये लगेंगे। और इनका ग्लोबल लॉन्च दोस्तों 4 January को हो जाएगा, तो काफ़ी जल्दी ही ये भी आपको देखने को मिलेंगे। इसी के साथ में दोस्तों यहाँ पे आने वाली है iQOO की तरफ से भी फ्लैगशिप सीरीज़ जो कि है iQOO 9 series, और हर साल iQOO अपने काफ़ी कमाल के स्मार्टफोन आपको प्रोवाइड करवाता है इस सीरीज़ में, और इसका भी लॉन्च कंफर्म हो चुका है यहाँ पे 5 January को।
जी हाँ दोस्तों iQOO 9 और 9 प्रो ये दो स्मार्टफोन आपको देखने को मिल सकते हैं सीरीज़ में। यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेगी हर बार की तरह, तो ये भी फ्लैगशिप लेवल के स्मार्टफोन हैं iQOO 9 series में। सैमसंग की अगर बात करें तो चार तारीख को यहाँ पे सैमसंग की तरफ से आएगा Galaxy S twenty one fan edition smartphone, जिसका कि काफ़ी टाइम से कस्टमर्स को वेट है। इनका ये ग्लोबल लॉन्च होने वाला है दोस्तों, ये सिर्फ चाइनीज़ मार्केट के लिए नहीं है। यहाँ पे हर कंट्री में आपको ये स्मार्टफोन मिलेगा, लेकिन India में हो सकता है कि थोड़े दिन के बाद ये स्मार्टफोन आए। लेकिन चार तारीख को यहाँ पे Galaxy S twenty one fan edition का भी लॉन्च हो जाएगा ग्लोबल मार्केट में, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। अगर इंडियन मार्केट की बात करें तो यहाँ पे पाँच तारीख को आपको देखने को मिलेगी वीवो की तरफ से वी ट्वेंटी थ्री सीरीज, जिसके अंदर की दो स्मार्टफोन आने वाले हैं, वी ट्वेंटी थ्री और इसका प्रो वेरिएंट। ये दोनों स्मार्टफोन दोस्तों डिज़ाइन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड हैं। इसमें आपको पहला कलर चेंजिंग स्मार्टफोन भी मिलेगा, जिसका बैक डिज़ाइन अपने आप चेंज हो जाता है टेम्परेचर के अकॉर्डिंग, यानी धूप में आप लेके जाएंगे तो उसका कलर चेंज हो जाएगा। और इसके अलावा कैमरा वगैरह के भी काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको मिलेंगे। हमने इनके ऊपर वीडियो बना रखी है वी ट्वेंटी थ्री सीरीज़ के ऊपर, अगर आपने नहीं देखी तो आप देख सकते हैं। ये स्मार्टफोन दोस्तों तीस से लेकर चालीस हज़ार रुपये के बजट में आपको देखने को मिलेंगे और पाँच तारीख को India में कंफर्म इनका लॉन्च हो जाएगा। अगर बात करें छः तारीख की तो यहाँ पे इंडियन मार्केट के लिए आने वाला है xiaomi 11i series, जिसके अंदर की वही स्मार्टफोन आएंगे जो चाइना में redmi note 11 series के अंदर आए थे, यानी प्रो और प्रो मैक्स। इन स्मार्टफोन्स में आपको 120 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा, 120 हर्ट्ज़ की एमोलेड डिस्प्लेज वगैरह मिलेंगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे कैमरा की बात करें या परफॉर्मेंस की, काफ़ी वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन आपको मिलेंगे xiaomi 11i series में और 6 तारीख को आप इनका लॉन्च पाएंगे इंडियन मार्केट में। अप्रोक्स 25,000 से कम के बजट में ये स्मार्टफोन आपको मिल सकते हैं। तो अगर इंडियन मार्केट के लिए हम कंफर्म लॉन्चेज की बात करते हैं तो फिलहाल वी ट्वेंटी थ्री सीरीज़ की लॉन्च डेट आ चुकी है। इसके अलावा यहाँ पे xiaomi 11i series की लॉन्च डेट आ चुकी है और यहाँ पे दोस्तों बाकी भी कई स्मार्टफोन आएंगे। फॉर एग्जांपल ओप्पो की तरफ से reno 7 series. जी हाँ दोस्तों, फिलहाल लॉन्च डेट तो कंफर्म नहीं हुई है इंडियन मार्केट के लिए, लेकिन ओप्पो की रेनो 7 और रेनो 7 प्रो ये स्मार्टफोन भी आपको January के महीने में ही इंडियन मार्केट में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो मोटोरोला की तरफ से एज एक्स थर्टी और Edge S thirty smartphone Chinese market में लॉन्च हुए थे, वो भी आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकते हैं। उनमें से एक स्मार्टफोन का लॉन्च January के महीने में हो सकता है। अगर बजट सेगमेंट के स्मार्टफोन्स की बात करें तो जो realme 9i smartphone है उसकी कंफर्म इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, कंप्लीट डिटेल्स, उसका भी लॉन्च यहाँ पे होगा January के महीने में ही। और फरवरी तक यहाँ पे आपको realme 9 series के बाकी स्मार्टफोन मिलेंगे और इन्हीं को टक्कर देने के लिए रेडमी भी अपनी note 11 series को लेके आएगा। जी हाँ दोस्तों, ये रेडमी की note 11 series डिफरेंट होगी जो कि चाइना में लॉन्च हुई है उससे, और यहाँ पे ये इंडियन मार्केट के लिए स्पेसिफिकली स्मार्टफोन बनाए जाएंगे जो कि realme 9 series को काफ़ी अच्छी टक्कर देंगे।
तो अगले महीने आपके लिए काफ़ी हद तक हर प्राइस सेगमेंट में कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इसमें से मैक्सिमम स्मार्टफोन जो है प्रीमियम स्मार्टफोन आने वाले हैं फ्लैगशिप लेवल के। तो अगर आपको प्रीमियम स्मार्टफोन का वेट है यहाँ पे जो कि तीस हज़ार से ऊपर के बजट के हों, तो आपको यहाँ पे अगले महीने काफ़ी सारे नए नए ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आप हमें बताइए दोस्तों कि आप इनमें से कौन से स्मार्टफोन का वेट कर रहे हैं सबसे ज़्यादा। अगर मेरी पर्सनल बात करूँ तो यहाँ पे realme GT2 series का काफ़ी ज़्यादा वेट है मुझे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे vivo V23 series अगर एक अच्छे प्राइस के ऊपर आती है तो काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन हो सकते हैं। इनके अलावा भी कई सारे और स्मार्टफोन कई कंपनीज की तरफ से लॉन्च होंगे, जिसमें सैमसंग के कुछ बजट सेगमेंट के स्मार्टफोन भी आपको मिलेंगे। इसके अलावा micromax का भी शायद एक स्मार्टफोन आ सकता है January के महीने में ही। बाकी दोस्तों जितने भी स्मार्टफोन अगले महीने लॉन्च होते रहेंगे आपको वीडियो मिलती रहेगी, तो इसके लिए आप चैनल पे बने रहें। तो I hope दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.